नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। POLITICAL SCIENCE most one liner series में ये सोलवा वीडियो नोट है। कंप्लीट playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाता है, जिस पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। आज के इस वीडियो नोट में हम मुख्यतः आपको तुलनात्मक राजनीति के अंतर्गत देशों की शासन व्यवस्था के बारे में बताएंगे, जिसमें ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस और चीन को मुख्यतः हमने शामिल किया है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज का ये वीडियो नोट बहुत महत्वपूर्ण है, स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। 320 तक हम कर चुके, 321 देखिए। किसी भी देश के संविधान के तुलनात्मक अध्ययन हेतु प्रथम बिंदु क्या होता है दोस्तों? प्रथम बिंदु होता है वहाँ की शासन प्रणाली। तो किसी भी देश के संविधान में यदि हमें भारत और ब्रिटेन का, अमेरिका और ब्रिटेन का, या फ्रांस और अमेरिका का, या चीन और फ्रांस का, किसी का भी आपस में तुलनात्मक अध्ययन करना है तो उसका प्रथम जो बिंदु हमारे सामने आएगा वो आएगा शासन प्रणाली की। वहाँ पे शासन प्रणाली कैसी है, ठीक है, संघात्मक सरकार है या एकात्मक सरकार है, अध्यक्षीय प्रणाली है, संसदीय प्रणाली है, किस प्रकार की शासन प्रणाली वहाँ पर है, ये हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए 322, भारतीय शासन प्रणाली का प्रकार कैसा है? तो भारतीय शासन प्रणाली संघात्मक शासन है और कभी-कभी परिस्थिति के अनुसार एकात्मक रूप भी धारण कर लेती है। ठीक है, तो संघात्मक और एकात्मक का मिश्रण है। अमेरिकी शासन प्रणाली कैसी है? अमेरिकी शासन प्रणाली दोस्तों संघात्मक है। तो अमेरिका के बारे में हम बात करें यहाँ पे कि अमेरिका में संघात्मक शासन है, अध्यक्षीय शासन प्रणाली है। कैसी है प्रणाली? अध्यक्षीय, मतलब जो प्रेसिडेंट है वहाँ पे वो राष्ट्र का अध्यक्ष भी है। राष्ट्र का अध्यक्ष होने के साथ में प्रेसिडेंट के हाथ में, राष्ट्रपति के हाथ में सारी कार्यकारी शक्ति होती है। मतलब अमेरिका के राष्ट्रपति के हाथ में सारी कार्यकारी शक्ति होती है। ये जो अमेरिका का जो शासन है, या हम कहें जो राजनीतिक व्यवस्था है, ये शक्ति पृथक्करण और अवरोध और संतुलन के सिद्धांत पर आधारित है, उसी के ऊपर टिकी हुई है। जैसे हमारे देश में संसद है, वैसे अमेरिका में एक बॉडी है, उसे हम कांग्रेस कहते हैं। क्या कहते हैं? कांग्रेस, जिसे हम कह सकते हैं ये अमेरिका का क्या है? विधानमंडल है। अमेरिका का क्या है? विधानमंडल है। अब इस अमेरिकी कांग्रेस के अंदर भी दो सदन हैं। कितने सदन हैं? दो। एक तो सीनेट है जो कि उच्च सदन होता है, एक प्रतिनिधि सभा है जो कि निम्न सदन होता है। ठीक है, सीनेट जो है, जो उच्च सदन होता है, ये राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है। क्या करता है? राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है। वहीं प्रतिनिधि सभा जो है, जो निम्न सदन है, ये जनसाधारण का प्रतिनिधित्व करती है। तो अमेरिकी शासन में अध्यक्षीय शासन प्रणाली है, संघात्मक शासन है, और यहाँ पे जैसे हमारे देश में जो, अ, संसद है, वैसे वहाँ पे कांग्रेस है।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, फ्रांस की शासन प्रणाली कैसी है? तो फ्रांस में एकात्मक शासन व्यवस्था है और फ्रांसीसी संसद के अंतर्गत भी, फ्रांसीसी संसद के अंतर्गत भी दो सदन हैं, ठीक है, जिसमें हम निम्न सदन की बात करें, वो निम्न सदन है दोस्तों राष्ट्रीय सभा, राष्ट्रीय सभा। और हम उच्च सदन की बात करें तो वो हो जाता है सीनेट। क्या हो जाता है? सीनेट, ठीक है। तो फ्रांस के अंदर भी उच्च सदन सीनेट है, निम्न सदन, निम्न सदन राष्ट्रीय सभा है और यहाँ पर एकात्मक शासन प्रणाली है फ्रांसीसी संसद के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए दोस्तों 326, ब्रिटेन की शासन प्रणाली क्या है? तो ब्रिटेन की शासन प्रणाली एकात्मक है। थोड़ा सा रुकिए ब्रिटेन के ऊपर। ब्रिटेन यानी यूके, संसद की जननी कहा जाता है, ठीक है, कि संसद, संसद का उद्भव यहीं से माना जाता है। यहाँ पे संवैधानिक राजतंत्र है, ठीक है। संवैधानिक राजतंत्र में आपको एक शब्द मिलेगा राजमुकुट। क्या मिलेगा? राजमुकुट। राजमुकुट मतलब यहाँ की सेना को राजमुकुट की सेना कहा जाता है, यहाँ के मंत्री को राजमुकुट के मंत्री कहा जाता है। क्राउन का यहाँ पे शासन होता है, ठीक है। संविधान की बात करें, ब्रिटेन का संविधान तो बिल्कुल भी लिखा हुआ नहीं है, मतलब अलिखित है, किसी भी प्रकार का लिखित दस्तावेज नहीं है। प्रथा और परिपाटी के आधार पर ये चलता आया है, ठीक है। एकात्मक शासन प्रणाली है, संसदीय प्रभुसत्ता को स्वीकार किया गया है, मतलब संसद के पास में असीम शक्ति है। ब्रिटेन में संसद के पास में असीम शक्ति है, ठीक है। संसद के अंतर्गत राजमुकुट होता है, लार्ड सभा होती है और कॉमन सभा होती है, जिसमें उच्च सदन हम कहें तो लार्ड सभा और निम्न सदन हम कहें कॉमन सभा होती है, ठीक है। तो ब्रिटेन के बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई, आगे फिर बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। वो देश जहाँ संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया, तो इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल हमारा भारत है, ठीक है। हमारे देश में संसदीय शासन व्यवस्था है, संसद के अंतर्गत हमारे यहाँ पे कहें तो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, और हम देखें तो लोकसभा और राज्यसभा के अंतर्गत राज्यसभा उच्च सदन है, लोकसभा निम्न सदन है। अध्यक्षीय शासन प्रणाली की मुख्य उदाहरण कौन सा है? तो अमेरिका। अमेरिका से अच्छा उदाहरण कहाँ मिलेगा? अध्यक्षीय शासन प्रणाली मतलब यहाँ पर जो राष्ट्रपति है वही राष्ट्र अध्यक्ष है, ठीक है, वही शासन संचालन करता है, सारी कार्यकारी शक्तियाँ राष्ट्रपति के पास में है, ठीक है। तो ये अमेरिका। नेक्स्ट देखिए दोस्तों तीन सौ उनतीस, अर्ध संसदीय शासन प्रणाली से संबंधित देश है दोस्तों, वो है फ्रांस। कौन सा है? फ्रांस। फ्रांस अर्ध संसदीय शासन प्रणाली से संबंधित देश है। यहाँ पर एकात्मक शासन है। फ्रांसीसी संसद के अंतर्गत दो सदन, जिसमें उच्च सदन सीनेट है और निम्न सदन राष्ट्रीय सभा है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संसद के उच्च सदन व निम्न सदन को क्या कहा जाएगा? तो उच्च सदन को राज्यसभा और निम्न सदन को लोकसभा कहा जाएगा। नेक्स्ट देखिए 331, अमेरिका की कांग्रेस में उच्च सदन व निम्न सदन कौन कौन सा है? तो उच्च सदन सीनेट है, निम्न सदन प्रतिनिधि सभा है।
उच्च सदन अमेरिका में सीनेट है, सीनेट है जो क्या करती है, राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, और निम्न सदन प्रतिनिधि सभा है जो जनसाधारण का प्रतिनिधित्व करती है। 332 चीन की कानून निर्मात्री संस्था कौन सी है? तो नेशनल पीपुल्स कांग्रेस। जैसे हमारे संसद है वैसे नेशनल पीपुल्स कांग्रेस। चीन देखिए, जनवादी चीन गणराज्य स्थापित कब हुआ? तो 1949 में, उन्नीस सौ उनचास में जनवादी चीन गणराज्य की स्थापना हुई। एकात्मक शासन है यहाँ पे, एकात्मक राज्य है। और राष्ट्रीय जन कांग्रेस या फिर हम जिसे कह सकते हैं नेशनल पीपुल्स कांग्रेस, यहाँ पे एक सदनीय व्यवस्था है। नेक्स्ट देखिए 333 भारत में न्यायपालिका की व्यवस्था कैसी है? तो एकीकृत न्यायपालिका है। एकीकृत न्यायपालिका का अर्थ है कि ऊपर से नीचे तक सारी न्यायपालिकाएं आपस में जुड़ी हुई हैं। ऊपर जो हमारा केंद्रीय जो न्यायपालिका है वो है सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अमेरिका में न्यायपालिका व्यवस्था, संघ व राज्यों की न्याय व्यवस्था अलग अलग है। अमेरिका में संघ और राज्यों की न्याय व्यवस्था अलग अलग है। ब्रिटेन के संविधान में कितने अध्याय दोस्तों? तो ब्रिटेन के संविधान में अध्याय कहाँ से आएंगे आप बताइए। जब ब्रिटेन का संविधान ही अलिखित है तो वहाँ पर अध्याय होने का मतलब ही नहीं है। ब्रिटेन का संविधान जो है वो अलिखित है, परिपाटी प्रथाओं पर निर्भर है और संवैधानिक राजतंत्र है। संसद की जननी है ब्रिटेन, एकात्मक शासन प्रणाली है, संसदीय प्रभुसत्ता को अपनाया गया है, संसद को असीम शक्ति प्रदान की गई है ब्रिटेन के अंतर्गत। 336 अमेरिकी संविधान में कुल कितने अनुच्छेद है? अमेरिका का संविधान आपको अमेरिकी देश कितना प्रभावित प्रभाव डालता है पूरे विश्व पर, लेकिन केवल और केवल वहां पर सात अनुच्छेद है। भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने अनुच्छेद है? तो तीन सौ पचानवे, थ्री नाइन फाइव। तीन सौ अड़तीस ब्रिटेन की संसदीय व्यवस्था में निम्न सदन कौन सा है? तो ब्रिटेन की संसदीय व्यवस्था में निम्न सदन कॉमन सभा है। उच्च सदन कौन सा है? तो उच्च सदन लॉर्ड सभा है। कौन सी है? लॉर्ड सभा, ठीक है। दो स, दो सदन हो गए ना, उच्च सदन और निम्न सदन। राजमुकुट की वहां पे बात हमने कही थी, क्राउन वाली, और जो संसद है उसको संसदीय प्रभुसत्ता के अंतर्गत असीम शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट देखिए तीन सौ उनचालीस अमेरिकी राजनीतिक व्यवस्था में उच्च सदन है दोस्तों। अमेरिकी राजनीतिक व्यवस्था में उच्च सदन सीनेट है, ठीक है। ये वीडियो मैं दोबारा पब्लिश कर रहा हूँ क्योंकि पिछले वाले में गड़बड़ हो गई थी। 340 चीन में जनवादी चीन गणराज्य की स्थापना कब हुई? तो जनवादी चीन गणराज्य की स्थापना हुई 1949 में। 1949 में जनवादी चीन गणराज्य की स्थापना हुई। एकात्मक एकात्मक शासन है वहाँ पर, राष्ट्रीय जन कांग्रेस एक सदनीय दल है वहाँ पर, और वहाँ पे ये व्यवस्था है। तो इस प्रकार से हमने दोस्तों यहाँ पर ब्रिटेन से रिलेटेड बात की। क्या बात की फिर से सुन लीजिए। ब्रिटेन यानी यूके संसद की जननी कहा जाता है।
ठीक है, राजमुकुट मतलब राज्य का अध्यक्ष है वो, संवैधानिक राजतंत्र है। वहाँ की सेना को राजमुकुट की सेना, वहाँ के मंत्री को राजमुकुट के मंत्री कहते हैं। ब्रिटेन का जो संविधान है, हम ब्रिटेन के बारे में फिर से आपसे बातचीत कर रहे हैं। ब्रिटेन का जो संविधान है ये अलिखित है, प्रथाओं परिपाटी पर आधारित है, एकात्मक शासन प्रणाली है, संसदीय प्रभुसत्ता है, ठीक है। ये और ब्रिटेन में उच्च सदन को लॉर्ड सभा कहते हैं और निम्न सदन को कॉमन सभा कहते हैं। ये तो हुई ब्रिटेन की बात, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अमेरिका की चलते चलते फिर से, ठीक है। तो अमेरिका में अध्यक्षीय शासन प्रणाली आप सभी को पता है। अमेरिकी राष्ट्रपति केवल और केवल दो कार्यकाल के लिए चुना जा सकता है, ये भी आप सभी को पता है, ठीक है। और राष्ट्रपति में बहुत पावर है, सारी कार्यकारी का शक्ति अमेरिका में राष्ट्रपति में यानी प्रेसिडेंट में होती है। अमेरिका का जो राजनीतिक व्यवस्था है वो शक्ति पृथक्करण और अवरोध और संतुलन के सिद्धांत पर आधारित है। अमेरिका में जैसे हमारे संसद है वहाँ पर कांग्रेस है, उसमें दो सदन है दोस्तों, जिसके अंदर उच्च सदन आपका सीनेट हो जाता है, क्या हो जाता है, सीनेट हो जाता है, और निम्न सदन आपकी हो जाती है प्रतिनिधि सभा। जो सीनेट होती है या राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, और जो प्रतिनिधि सभा होती है ये जनसाधारण का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है दोस्तों फ्रांस। क्या है? फ्रांस। फ्रांस में एकात्मक शासन है। फ्रांसीसी संसद में दो सदन है, जिसमें उच्च सदन सीनेट है और निम्न सदन राष्ट्रीय सभा है। फिर आपकी बात आ जाती है चीन की। चीन जनवादी गणराज्य कब बना? तो 1949 में बना, और एकात्मक राज्य और केंद्र में केवल एक सदनीय व्यवस्था है, राष्ट्रीय जन कांग्रेस। तो दोस्तों इस वीडियो नोट में जो भी हमने आपसे बातें की ये कहीं ना कहीं आपको परीक्षा में लाभदायक होंगी। तो जब भी वीडियो में कोई गड़बड़ हो जाती है तो मैं उस वीडियो को हटा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा बहुत गड़बड़ हो जाती है आप लोगों के कमेंट से पता लग जाता है, तो मैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाने की बजाय उसे हटा देता हूँ। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। लाइक करके जाइएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में। तैयारी करते रहिए, जीत आपकी होगी।